नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। इस वक्त बड़ी खबर आ रही है जो कि जुड़ी हुई है गौतम अडानी से। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट किया। दरअसल 30 जनवरी शाम को एक वीडियो पोस्ट किया गया जिसका कैप्शन था कि दुनिया के दो नंबरीय, उसको जो है इन्वर्टेड कॉमास में रखा गया, दो नंबरीय गौतम अडानी, जिसके लिए मोदी सरकार ने सब कुछ नीलाम कर दिया, उसके भ्रष्टाचार पर, उसके फाइनेंशियल फ्रॉड को सर्वदलीय बैठक में उठाया। ये कहा संजय सिंह ने। क्या कहा उस वीडियो के अंदर, आइए आपको एक एक करके उसका जो है विश्लेषण भी करके बताते हैं। 30 जनवरी शाम को ये वीडियो पोस्ट किया गया जिसमें संजय सिंह कहते हैं कि आज पार्लियामेंट के अंदर सभी दलों की बैठक थी, उस सर्वदलीय बैठक में मैंने गौतम अडानी के भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाया। अडानी का भ्रष्टाचार जो पिछले 3-4 दिनों से काफी चर्चाओं में है, यह कहा संजय सिंह ने। 3-4 दिन से चर्चाओं में है। चर्चाओं में कैसे है? उस हिंडनबर्ग की रिपोर्ट से, जिस हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पर सवाल उठाए जा रहे हैं, खुद 413 पन्नों का अडानी समूह का उसमें जो है एक्सप्लेनेशन आ चुका है कि किस हिसाब से हिंडनबर्ग ने जानबूझ करके बिना तथ्यों के आधार पर इस रिपोर्ट को बनाया और उसी रिपोर्ट का अब जो है हवाला दे रही है आम आदमी पार्टी। जब वो आम आदमी पार्टी पर आरोप लगाते हैं तब आम आदमी पार्टी पूरी तरह से चुप्पी साधे बैठती है। अब वो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पर उनको ज्यादा भरोसा है, लेकिन अडानी समूह जो इसमें एक्सप्लेनेशन दे चुका है वो भी 413 पेज की, उस पर आम आदमी पार्टी को भरोसा नहीं है। आगे कहते हैं संजय सिंह, और ये भ्रष्टाचार क्या है? अडानी जो narendra modi जी के करीबी मित्र माने जाते रहे हैं, जिनको मोदी सरकार ने पोर्ट दे दिया, एयरपोर्ट दे दिया, माइनिंग सीमेंट की बात भी की यहां पर संजय सिंह ने कि सब कुछ दे दिया मोदी सरकार ने। इसी आम आदमी पार्टी से सवाल है, राजस्थान के अंदर हाल ही में इन्वेस्टर समिट के बाद अड़सठ हजार करोड़, 68,000 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट दिए गए गौतम अडानी को। राजस्थान में तो Congress की सरकार है, लेकिन गौतम अडानी पर सवाल जो है वो मोदी के साथ जोड़ करके किया जाएगा, Congress पर सवाल नहीं उठाए जाएंगे। और हाल ही में जो गौतम अडानी ने इंटरव्यू दिया था उसमें बताया था कि ऐसे नहीं हमको मिल रहा है सब कुछ खैरात में, हर जगह बिडिंग प्रोसेस होता है, हम उसमें पार्टिसिपेट करते हैं और उसमें जीतते हैं, उसके बाद ही हम प्रोजेक्ट की शुरुआत करते हैं। वहीं आगे कहते हैं संजय सिंह कि आपको मालूम है अडानी अचानक से दूसरे नंबर के अमीर बन गए। उस वक्त भी मैंने कहा था कि दुनिया के दो नंबरी अमीर बने हैं और आज वो दो नंबरी वाली बात सही हो रही है। ये कौन कह रहा है? संजय सिंह कह रहे हैं। और आगे लिखते हैं, अब उनका जो अमीरों की सूची में नाम है वो लगातार गिर रहा है।
और अब वो आठवें नंबर पर आ चुके हैं, क्योंकि झूठ का पहाड़, संजय सिंह आगे कह रहे हैं, क्योंकि झूठ का पहाड़ उन्होंने खड़ा किया था इसीलिए। तो यहां पर लोगों की जो प्रतिक्रिया इसमें सामने आ रही है, लोग कह रहे हैं ये कौन कह रहा है, संजय सिंह कह रहे हैं, जिनका सिनेमा से वो नाता रहा है पुराना ब्लैक वाला, वो संजय सिंह कह रहे हैं। आज यहां पर बात की जाए तो गौतम अडानी जो भारतीय हैं, उनका जब यहां पर रैंक नीचे आ रहा है तो इस आम आदमी पार्टी को खुशी हो रही है, ठहाके लगा रही है आम आदमी पार्टी। आगे संजय सिंह कहते हैं क्योंकि भ्रष्टाचार की बुनियाद पर वो अमीर बने थे और जब उस भ्रष्टाचार का खुलासा हुआ तो उनका वो पहाड़ ताश के पत्ते की तरह नीचे गिर गया। यह आम आदमी पार्टी कह रही है, भ्रष्टाचार की बात कर रही है। जो आम आदमी पार्टी कहती थी कि किसी पर भी जो है आरोप लगेंगे हमें एकदम से बर्खास्त कर देंगे, सत्येंद्र जैन अभी तक जेल में है, मई 2022 में जेल में गए थे, आज तक मंत्री हैं वो, अभी तक मंत्री पद से हटाया नहीं गया है। वहीं आगे संजय सिंह कर्ज की बात भी कर रहे हैं, कह रहे हैं कि ढाई लाख करोड़ रुपए कर्ज है गौतम अडानी पर। हालांकि सितंबर 2022 में इसका भी खुलासा हो चुका है अडानी समूह की तरफ से, जो ये कर्ज की बात की जाती है। अडानी समूह के पास उपलब्ध नकदी को ध्यान में रखे, जो उन्होंने बताया सितंबर 2022 में, उसमें कहा गया जो उस पर मार्च 2022 में एक दशमलव आठ आठ लाख करोड़ रुपए का सकल कर्ज और एक दशमलव छह एक लाख करोड़ रुपए का शुद्ध ऋण था। ये कहा गया कि वित्त वर्ष 2015-16 में उसकी कंपनी के कुल कर्जे में सार्वजनिक बैंकों से लिए गए कर्ज का अनुपात पचपन फीसदी पर था, पचपन प्रतिशत पर था, लेकिन वित्त वर्ष 2021-22 में ये घटकर कुल कर्ज का सिर्फ 21% रह गया है। यानी कि कर्ज जो है वो लगातार नीचे गिरता जा रहा है, लेकिन वो नहीं दिखेगा यहां पर संजय सिंह को। आगे उसमें कहा गया था अडानी समूह की तरफ से कि वित्त वर्ष 2015-16 में बैंकों से लिए गए कर्ज की कुल ऋण में हिस्सेदारी 31% हुआ करती थी, जो अब घटकर 11% पर आ गई है। लेकिन ये संजय सिंह को नहीं दिखेगा यहां पर। इसमें अडानी ग्रुप की तरफ से यह भी कहा गया कि उनकी जो कंपनियां हैं उन्होंने लगातार अपने कर्ज को चुकाया है और नेट डेप्ट टू एबिटा रेशो जिसको हम कहते हैं वो घटकर 3.2 गुना रह गई है, जबकि आज से 9 साल पहले जब नई नई मोदी सरकार आई, Congress सरकार थी, ये 7.6 गुना हुआ करती थी। संजय सिंह आगे कहते हैं कि अडानी और उनके परिवार का पासपोर्ट जब्त कर लिया जाए, ये मांग की है उन्होंने, चिट्ठी लिखी है संजय सिंह ने, किस पर? हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक।
सत्येंद्र जैन पर क्या एक्शन लिया गया आम आदमी पार्टी की तरफ से? मनीष सिसोदिया पर क्या एक्शन लिया गया आम आदमी पार्टी की तरफ से? जो संपत्ति कुर्क हो रही है अभी उस शराब घोटाले में, उसमें तो आम आदमी पार्टी पीछे हो जाती है, नहीं हमारा कोई लेना देना नहीं है इनसे। वहीं संजय सिंह आगे कहते हैं कि एलआईसी, एसबीआई ये सब जो है जनता की कमाई का देखो सारा पैसा कहां लग रहा है, अडानी पर लगाया गया। संजय सिंह यहां पर जनता की कमाई की बात कर रहे हैं कि जनता का पैसा वहां कहां पे खर्च हो रहा है। आम आदमी पार्टी की तरफ नहीं देखेंगे जो एडवर्टाइजमेंट पर इतना खर्चा कर चुकी है। वहीं एक यूजर इस मामले में लिखते हैं कि जिस बात की समझ ना हो संजय सिंह के लिए, कि जिस बात की समझ ना हो उस पर बोलना नहीं चाहिए, उल जुलूल झूठ की दुकान चलती नहीं, आपने दिल्ली बर्बाद कर दी, अब पंजाब कर रहे हैं, असली मुद्दों पर राजनीति करिए। ये लोग अब सलाह दे रहे हैं संजय सिंह को, राष्ट्रपति के अभिभाषण में नहीं जाएंगे, उसका बहिष्कार करेंगे। लेकिन यहां पर गौतम अडानी एकमात्र रिपोर्ट आने के बाद जो उनके शेयर नीचे गिरे, जो 25 जनवरी को उनका नेटवर्थ 9.20 लाख करोड़ था, वो 27 जनवरी को 7.88 लाख करोड़ आ गया। तीसरे नंबर पर वो लगातार चल रहे थे अमीरों की लिस्ट में, सातवें आठवें पायदान पर आ गए। सिर्फ एक रिपोर्ट के मुताबिक, जिस रिपोर्ट के लिए अडानी समूह एक्सप्लेनेशन दे चुका है कि आधे अधूरे तथ्यों के आधार पर जो है रिपोर्ट बनाई गई है। रिपोर्ट ना ही निष्पक्ष है ना ही स्वतंत्र है, लेकिन आम आदमी पार्टी उस पर भरोसा नहीं करेगी। हिंडनबर्ग ने जो बोला है उसको प्रमाणित जो है वो मानेगी, उसको सच मानेगी आम आदमी पार्टी। अडानी समूह जो एक्सप्लेनेशन दे रहा है उस पर कोई बात नहीं करेगी। यहां पर जनता की कमाई की बात कर रहे हैं संजय सिंह। दिल्ली सरकार में आया हुआ जनता के टैक्स का पैसा अपनी एडवर्टाइजमेंट के लिए लगाती है आम आदमी पार्टी, अपने सिंबल झाड़ू के प्रचार के लिए लगाती है आम आदमी पार्टी। वो एक करोड़ रुपया जो रिकवरी के लिए कहा गया है वो नहीं दिया गया अभी तक आम आदमी पार्टी की तरफ से। लेकिन यहां पर उनको एलआईसी जिसका एक्सप्लेनेशन आ चुका है, किस तरह से उसमें राजनीति की जा रही है एलआईसी और सेबी के मुद्दे पर, लेकिन उस पर जो है संजय सिंह को जनता की कमाई दिख रही है। 10 लाख रुपए आप स्कॉलरशिप देते हैं, 19 करोड़ की एडवर्टाइजमेंट कर देते हैं, उसमें जनता की कमाई नहीं दिखती। 10 करोड़ रुपए खर्चा किया जाता है पंजाब के अंदर मोहल्ला क्लिनिक में, 30 करोड़ रुपया उसके विज्ञापन पर खर्च कर देते हैं, उस समय जनता की कमाई नहीं दिखती आम आदमी पार्टी को। लेकिन यहां पर किस तरह से गौतम अडानी को घेरा जा रहा है और कहा जा रहा है मोदी के दोस्त हैं, जबकि गौतम अडानी कई बार कह चुके हैं हमारा बिजनेस आज, आज नहीं शुरू हुआ है, ये राजीव गांधी के समय से शुरू हुआ है। और चाहे Congress की सरकारें हों चाहे BJP की सरकारें हों, हमारा बिजनेस फला फूला है हमेशा।
उस समय जब नरसिम्हा राव की सरकार थी, मनमोहन सिंह ने जब यहां पर इकोनॉमिक चेंजेस लाए थे, उस समय हमारे बिजनेस ने जो है ज्यादा गति पकड़ी थी, लेकिन वो यहां पर विपक्षी दलों को नहीं दिखेगा। और यहां पर अडानी के शेयर गिर रहे हैं, उसको भी जोड़ करके देखेंगे pm modi के साथ। राष्ट्रपति के अभिभाषण का बहिष्कार करेंगे, बॉयकॉट करेंगे, उसको जोड़ेंगे pm modi के साथ। हर चीज में pm modi गलत है। राष्ट्रपति का अभिभाषण नहीं जाना है हमें, उस, उसका बहिष्कार करना है, क्यों? pm modi सत्ता में बैठे हुए हैं। अडानी के शेयर गिर रहे हैं, क्यों? pm modi सत्ता में बैठे हुए हैं। delhi में काम क्यों नहीं हुआ? नहीं, pm modi ने एलजी को बना करके रखा है, एलजी को बिठा दिया हमारे सर के ऊपर, वो काम नहीं करने दे रहे। ये है आम आदमी पार्टी की राजनीति। बहरहाल अब sanjay singh ने जो कहा है इस पर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।